बिगिनर्स इजीली कैसे कॉलर की कटिंग और स्टिचिंग कर सकते हैं, इस वीडियो में मैंने सारी डिटेल्स कवर की हैं। इसके लिए मैंने Collar kurti कट कर रखी है, जिसमें बैक पैनल एक इंच ऊंचा रहता है। परफेक्ट Collar kurti कैसे कट की जाती है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। अब पहले हम फ्रंट पैनल में नेक की कटिंग करेंगे। यहाँ गले की जो चौड़ाई है वो मैंने तीन इंच रखी है। Stand Collar के लिए यहाँ गले की लंबाई सेम तीन इंच रहेगी। इस तरीके से हम तीन बाय तीन का इस तरीके से राउंड नेक का शेप देके फ्रंट में इस नेक की कटिंग करेंगे। बैक पैनल हमारा एक इंच ऊंचा है तो गले की लंबाई भी एक इंच रहेगी। गले की चौड़ाई हमें यहाँ सवा तीन इंच लेनी है, करीब चौथाई इंच फ्रंट से ज़्यादा। इस तरीके से यहाँ भी राउंड नेक का शेप दें और इन दोनों नेक की कटिंग कर लें। ये collar neck design मैंने एल साइज़ के लिए बनाया है। जैसे जैसे साइज़ बढ़ती है वैसे वैसे गले की चौड़ाई और लंबाई भी हमें बढ़ानी होती है। एक एक साइज़ जैसे बढ़ता है तो उसमें हमें सिर्फ चौथाई इंच जितना ऐड करना होता है। इस तरीके से किसी भी Collar kurti बनाने के लिए, collar neck design बनाने के लिए इस तरीके से पहले नेक की कटिंग करें। अब ये मैंने पेस्टिंग पेपर लिया है, इसको चौड़ाई में फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर हम we placket के लिए कटिंग करेंगे। यहाँ हम चार इंच पे निशान लगाएंगे और चौड़ाई में हम करीब आधे इंच पे निशान लगाएंगे। अब इन दोनों निशानों को हमें वी शेप में मिलाना है। देखिए टोटल गले की जो लंबाई है वो सात इंच बैठेगी। तीन इंच हमने नेक कट किया, राउंड नेक, और चार इंच का ये वी शेप कट किया है। साढ़े छः इंच तक इस तरीके से placket के लिए निशान लगाएं और placket को करीब चौथाई इंच अंदर की तरफ ले लें। यहाँ हम चौथाई इंच अंदर की तरफ इस तरीके से निशान लगा देंगे। ये we placket के लिए हमने निशान लगा दिया है। अब इस पूरी कटिंग को हमें एक इंच चौड़ा रखना है। अंदर की तरफ से भी इस तरीके से we placket की कटिंग कर लें। और दोस्तों, जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, अगर आप हमारे boutique से फैब्रिक परचेज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर हमें व्हाट्सअप करें। अब इस कटिंग को हमें कपड़े के ऊपर आयरन करके और चिपकाना है। बाहर की तरफ से मैंने करीब आधा इंच एक्स्ट्रा रखा है फोल्डिंग के लिए। इसको इस तरीके से सिलाई लगाकर और कपड़े को फोल्ड कर लें।
अब इस कटिंग को इस तरीके से फोल्ड करें और यहाँ बीच का निशान लगा दें। अब हम फ्रंट पैनल को उठाएंगे। फ्रंट पैनल को हमें सीधा रखना है। अब देखिए, ये हमने फ्रंट पैनल का सेंटर लिया है और ये जो Placket का सेंटर है दोनों आपस में मिलाने हैं। अब हम इस Placket को अंदर की तरफ से सिलाई लगाकर और तैयार करेंगे। पेस्टिंग पेपर के बिल्कुल पास में सिलाई करें। अब अंदर की तरफ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट करेंगे। Placket को बिल्कुल एंड तक कट करें, मगर ये ध्यान रखें कि सिलाई कट नहीं होनी चाहिए। देखिए, इस तरीके से एंड तक कट करें। यहाँ भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हटा दें। अब हम इस पेस्टिंग पेपर को पीछे की तरफ घुमाएंगे। देखिए, Placket को हमने इस तरीके से तैयार किया है। अब इस पट्टी को यहाँ पर फिक्स करने के लिए हम इस तरीके से एक इंच का गैप देकर और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। आप यहाँ तिरपाई भी कर सकते हैं। सिलाई लगाने के बाद अब यहाँ Placket के ऊपर कोनों पर जो एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसे हटा दें और इस तरीके से नेक का जो शेप है वो फिर से दे दें। ये नेक हमारा तैयार है। अब जो ये Placket है उसे हमें बंद करना है, तो उसके लिए मैंने ये पट्टी ली है। देखिए, उसको इस तरीके से फोल्ड करके और एक बार आयरन करें। अब जो हमने वी शेप दिया है उस वी शेप के बाद जो Placket है उसे हमें बंद करना है, तो वहाँ से हम ये पट्टी लगाना स्टार्ट करेंगे। देखिए, ये करीब चार इंच है, चार इंच तक हमें छोड़ देना है और उसके बाद ये पट्टी लगाना स्टार्ट करना है। बिल्कुल किनारी पर सिलाई करें। अब Placket के दूसरी साइड यहाँ पर हम लूप्स लगाएंगे। लूप्स मैंने पतली डोरी में से इस तरीके से करीब दो इंच लंबे कट कर लिए हैं। अब इसको फोल्ड करके हम यहाँ पर इस तरीके से लूप्स बनाएंगे। लूप्स आपको बटन्स के हिसाब से लगाने हैं। जितनी भी साइज़ के आप बटन्स लगाना चाहें उसके हिसाब से हमें लूप्स लगाने होते हैं।
और लूप्स को हमें कितना बाहर छोड़ना है वो भी बटन की साइज़ के ऊपर डिपेंड करता है। अब देखिए सभी लूप्स की जो साइज़ है वो एक ही होनी चाहिए। अब देखिए Placket पर मैंने लूप्स लगा दिए हैं। अब यहाँ पर इस तरीके से डबल स्टिच करके और इसे अच्छे से फिक्स कर लें। इस Placket को वाई Placket भी बोला जाता है। लूप्स हमने लगा दिए हैं। अब लूप्स का जो कपड़ा है उसे हमें अच्छे से फिक्स करना है। तो अंदर की तरफ से इस तरीके से एक बार फिर से सिलाई करें और इस सिलाई करने के बाद भी अगर कपड़ा एक्स्ट्रा है तो उसे कट कर लें। Placket को तैयार करने के बाद दोनों पैनल्स को हमें आमने सामने रखना है और यहाँ शोल्डर लाइन से दोनों को जोड़ना है। यहाँ करीब आधा इंच सिलाई में दबाएं। देखिए बैक नेक हमने चौथाई इंच एक्स्ट्रा कट किया था, क्योंकि देखिए जब हम शोल्डर लाइन को जोड़ेंगे तो इस तरीके से बैक नेक का जो कोना है वो अंदर की तरफ से आएगा। तो जो जब हम कॉलर लगाते हैं तो कॉलर की फिटिंग एकदम परफेक्ट बैठती है। अब हम कॉलर की मेज़रमेंट लेंगे। तो कॉलर की मेज़रमेंट के लिए जैसे मैंने दिखाया है इस तरीके से नेक को चौड़ाई में फोल्ड कर लें और पूरे नेक की मेज़रमेंट लें कि कितना लंबा कॉलर हमें यहाँ पर तैयार करना है। टेप को इस तरीके से हम घुमाते जाएंगे और मेज़रमेंट लेंगे। इस साइज़ में करीब सवा आठ इंच लंबा कॉलर बन रहा है। उसके लिए मैंने ये पेस्टिंग पेपर लिया है, इसको लंबाई में फोल्ड करें, इसे पिन अप कर लें पहले। अब देखिए कॉलर की लंबाई हमने सवा आठ इंच निकाली है, तो यहाँ हमें सवा सात इंच पे निशान लगाना है, करीब एक इंच कम। यहाँ पर सीधी लाइन खींच लें। गले की चौड़ाई हमने तीन इंच रखी है, तो यहाँ तीन इंच पर अंदर की तरफ निशान लगा दें। अब देखिए ऊपर की तरफ से करीब तीन इंच मैंने बिल्कुल सीधा छोड़ा है और आगे की तरफ इस तरीके से जो कॉलर का शेप होता है उसी शेप में गोलाई ले लें। अब हम इसकी फिर से एक बार मेज़रमेंट लेंगे। हमें सवा आठ इंच तक लंबा कॉलर बनाना है, तो इस तरीके से मेज़रमेंट लें और सवा आठ इंच पे निशान लगा दें। यहाँ तक हमारा कॉलर बनेगा। अब कॉलर की जो चौड़ाई है वो मैंने पौन इंच रखी है, आप एक इंच तक ले सकते हैं अगर आपको बहुत ही ब्रॉड कॉलर चाहिए तो। पूरे में मैंने इस तरीके से पौन इंच पे निशान लगा दिया है। साइज़ के हिसाब से ये हमने कॉलर की मार्किंग कर ली है। अब कॉलर के जो कोने हैं वहाँ पर मैंने इस तरीके से कर्व शेप दिया है, हल्की सी गोलाई बनाई है।
अब इस कॉलर को पिनअप कर लें। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से आप पिनअप करके कटिंग करेंगे तो कॉलर बिल्कुल भी अपनी जगह से हिलेगा नहीं और बिल्कुल परफेक्ट कटिंग होगी। ये कॉलर की कटिंग हमने कर ली है। देखिए कुछ इस तरीके से शेप इस कॉलर का बैठता है। कॉलर को मैंने कपड़े के ऊपर चिपका दिया है। यहाँ करीब आधा इंच एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ के इसकी कटिंग कर लें। अब इसे पहले ही हम ग्लू से फोल्ड कर लेंगे। आप यहाँ बड़ी सिलाई भी लगा सकते हैं अगर आपके पास ग्लू अवेलेबल नहीं है तो। ग्लू लगाने के बाद एक बार आयरन करना होता है और इस तरीके से कॉलर को तैयार करें। अब सेम साइज़ का कपड़ा लें, उसके ऊपर इस कॉलर वाले कपड़े को रखें और जिस शेप में हमने कॉलर की कटिंग की है उसी शेप में हमें अंदर से इसे सिलाई लगानी है। पूरे कॉलर पर सिलाई लगाने के बाद अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट करेंगे। यहाँ करीब आधा इंच एक्स्ट्रा छोड़ें और बाकी कटिंग कर लें। यहाँ गोलाई पर भी हम छोटे कट लगा देंगे। अब हम कॉलर को सीधा करेंगे। कॉलर को सीधा करने के बाद एक बार इसे हम आयरन करेंगे तो कॉलर लगाने में भी आसानी होगी। देखिए कॉलर मैंने तैयार कर लिया है। अब इसे लगाने से पहले हम यहाँ पर इसके बिल्कुल बीच में एक निशान लगाएंगे। ये कॉलर पर हमने बीच में निशान लगाया है और इसी तरीके से जो कुर्ती का नेक है वहाँ पर भी हम बीच में निशान लगाएंगे। देखिए इस तरीके से फोल्ड करके बैक पैनल में यहाँ बीच का निशान लगा दें। ये कुर्ती का जो नेक है उसका सेंटर है। अब जब हम कॉलर को लगाते हैं तो दोनों निशानों को आपस में रखें। ये ध्यान रखिएगा कुर्ती को मैंने उल्टा रखा है। कॉलर लगाने के टाइम कुर्ती को उल्टा रखना है। अब दोनों निशानों को मिलाने के बाद अब हम यहाँ पर पहले आधे नेक पर इस तरीके से कॉलर लगाएंगे। कॉलर पर नीचे वाले कपड़े में जितना हमने एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ा है उतना ही सिलाई में दबाना है। करीब चौथाई इंच जितना ही एक्स्ट्रा कपड़ा है वो सिलाई में दबा दें और बिल्कुल एंड तक इस तरीके से कॉलर को लगा दें। अब दूसरे साइड भी हम सेम इसी तरीके से कॉलर लगाएंगे। देखिए एक बार मेज़रमेंट ले लें, दोनों कोनों को एक जगह पर ही अच्छे से सेट करें। अब यहाँ पर भी हम इस कॉलर को गोलाई में घुमाते जाएंगे और पूरे नेक पर अटैच करेंगे। अगर कॉलर लगाने में भी आपको परेशानी होती है तो उसका भी डिटेल वीडियो मैंने बनाया हुआ है, उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी।
अब देखिए पूरे नेक पर मैंने इस तरीके से कॉलर तो लगा दिया है। अब हम कॉलर को बाहर की तरफ से भी सिलाई लगाएंगे। तो कुर्ती को मैंने सीधे तरफ में घुमा दिया है। अब कॉलर को हम इस तरीके से बाहर की तरफ घुमाएंगे और पूरी किनारी पर सिलाई करके इस collar neck को तैयार करेंगे। कॉलर की जो मैंने कटिंग बताई है, किसी भी साइज़ के लिए इसी तरीके से कॉलर को कट करना होता है। Collar neck पूरा तैयार हो चुका है। अब लूप्स के सामने हम बटन्स लगा देंगे। देखिए ये सामने मैंने बटन्स लगा दिए हैं। ये collar neck design पूरा तैयार हो चुका है। पहना हुआ भी ये स्मार्ट लुक देता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और आपको मेरा ये collar cutting मेथड कैसा लगा, लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you watching for this video.